इवल डेड ट्राइज 2023 तो कहानी शुरूखत पर नाम चंगलों को दिखाते हुए होती हैं, जहाँ पर हम एक अजीब सा घर दिखते हैं, उदर उस घर में तीम दोस्त छुटिया मनाने आये हुए थे, ये घर नहर की किनारे था, जितर दो दोस्तों बैटे बहुत जाद मस्त कर रही थी और उसे एक किताब पर पढ़कर सुना दिया, पर ना जाने एक तमसे जेसिका को क्या हो गया था, वो अपनी अजीब सी आवास में उसके इसा लग रहा था, कि जैसे इसके अंदर कोई और बोल रहा हो, उसे उल्टिया प्याने लगती है, उसकी आँखों का जिसके बाद हम जैसिका को हवा में उर्ता हुआ देखते हैं और उसकी दोस्त जो रोते हुए ये सब देख रही थी अब तक तो आप लोगों को ये पास समझ नहीं आई होगी कि जैसिका कौन थी और इन तीनों दोस्तों के साथ आखिरकार ऐसा हुआ क्यों था ये सब जानने के लिए हमारी कहानी एक दिन पीछे जाती है जहां से ये सब कुछ शुरू हुआ था तो हम एक पुरानी बिल्टिंग को देखते हैं जिसके एक अपार्टमेंट में एली नाम की औरत अपने तीन बच्चों के साथ रहती थी एक रात एली की बेहन उसके घर पर आती है जिस का नाम बैट था बैट एली के घर पर आकर उसके बच्चों को तोफ़े देती है जो वो उनके लाई थी बैट एली के हस्पेंट के लिए भी तोफ़े लाई थी क्योंकि वो ये बात नहीं जानती थी कि उसकी बेहन अपने हस्पेंट के साथ नहीं रहती जब बैट एली से पूछती है तो एक उद्धासी वाला महाल बन जाता है। इसलिए एली अप बैट से बात करने के लिए अपने बच्चा को बाहर पीजा लेने के पाहने बेश देती है। ये जलसला आने की वचा से कार पारकिंग में एक बहुत बड़ा सुलाख हो गया था। इतना बड़ा के वो उसके अंदर भी चा सकता था। अब पैने ये सब देखने के अंदर क्या हो सकता है। वो सुलाख के अंदर चिला जाता है। चाह पर उसे कुछ किताबे और रिकॉर में से जीजिस क्राइस के भी मुर्ती निकलती है। उसे उस कबर से एक किताब भी मिली थी जो कपड़े में धाम भी हुई थी। गैनी बिना कुछ जाने उसे अपने साथ लिजाता है। उदर ओपर इनकी मौम एली अपने बच्चों के लिए परिशान हो रही थी। क्योंक आली के बच्चे लिफ्ट से घर में आ गए थी। जिनने देकर आली बहुत डाटती है। और ये भी कहती है कि जब सलसला आए तो लिफ्ट का इस्तिमाल नहीं करना चाहिए। इतना कैकर वो अपना काम करने लांडरे के लिए कपड़े लेकर लिफ्ट से जाने वाली थी। उदर डैनी उस किताब को और जो आडियो डेप्स उसे मिली थी उन्हें लेकर कमरे में चला जाता है। अब वो उस किताब को खुलने के कोशिश कर रहा था पर वो नहीं खुलती क्योंकि वो किताब नुकीले दान्तों से बन थी। उस किताब को दीकर ऐसा लग रहा था कि जैसे वो किसी का मुँ हो, तभी उसकी अंगली, उन्नों की निदांदों पर लग जाती है, जिससे खोन आने लगा था, जो उसके किताब पर फिकरता है, पर हैरान कर देने वाली बात ये थी, कि वो किताब उसके खून को अपने अंदर जजब कर लीती है, और तभी वो की तस्वीरे थी जैसे कोई किसी पर चादू कर रहा हूँ डैनी उस किताब को तो नहीं बढ़ता पर जो उसी आडियो टेप मिली थी उन्हें चला कर सुनने लगता है जिसमें पहली आडियो टेप में एक फादर थी जो बता रहे थी कि हमने अपने साथियों के साथ किताब को जानने की कोशिश की है जिसमें अचीब तरह के जादू के बारे में बताया गया है अब अगली बाद दूसरी आडियो टेप में थी डैनी जब उसी चलाता है जिसमें फादर उस किताब के बारे में बता रही थी किताब उन्हें मिली कहा से थी पर अचानक सी वो आडियो ट तब हम देख पाती है कानी ताकत उस टेप से आसाथ होकर लिफट में एली के अंदर आ गई थी जो आते ही एली की हड़ियों को बुरी तरह से तोड़ देती है और से बहुत ही बेरहमी से मार रही थी दैनी उदर आडियो टेप को रोखने की बहुत कोशिश करता है पर नहीं क उनके घर के इसका मतलब जो कुछ भी कल्स हो रहा था वो सिर्फ इनी के घर में था थोड़ी देर बात एली अपने घर वापिस अचाती है जो दिखने में थोड़ी ठीक लग रही थी और वो चल कर अपने घर आई थी मगर थोड़ी देर पहले हमने देखा था कि जो भी काल टाकत उसकी अंदर थी उसने एली की हड़ीयों को तोड़ दिया था मगर अब एली बिलकुल टीक चल पा रही थी और किचन में जाकर अंडे पकाने लगती है जिब उसके पास उसकी पहन आती है और उसे पुलाती है तो तब ही वो उल्टिया करती है और जीप सा परताओ कर पर सब लिफ्ट में जाने से डर रहे थी और सिलसरी की वज़ा से सीरिया भी टूट चुकी थी खैर ये सब मिलकर एली को कमरे में खिटा देते हैं अब उदर इनके परोस का वही लड़का जिससे एली ने अपने बच्चों को ढूडने के लिए मदद मांगी थी वो एली की आ जो कौन किसी और की नहीं बल्के एली की थी जो अपनी बेहन से ये कह रही थी कि उसका जिस्म ज़ल रहा है उसे कोई बच्चाए और तब ही वो जिन्दा वोकर बैठ जाती हैं जब बैठ अपनी बेहन के जिस्म को हाथ लगा दी है तो वागी उसका जिस्म गर्म था ऐसा रहा था कि जैसे उसका जिस्म आग में चल रहा हूँ, तभी बैट उसे बाथ टप में ले जाती है, तभी अजानक से एली पानी से निकल कर दिवार पर चलने लगी थी, और इतनी जोर सी चीखती है कि सभी उसकी चीख सुनकर बेहोश होने वाले थी, साथी साथ बाथ टप मे कोई काली दाकत आ गई है, यहीं पर एली अपने परोस में रहने वाले यड़के की आग को भी निकाल देती है, और दोस्त्रे परोसी के मूँ में फैंक दीती है, इस बात का फाइदा उठाकर बैट अपार्टमेंट के दरवासों को बंद कर देती है, उसके साथ एली के को खुला है, इधर यह सब आपस में लडाई कर रही थे, उधर एली अपने सबसे छोटी बेटी को अपने बातों में पहला पुसला कर उससे थोड़ा सा गेट खुनवा लेती है, एली की बड़ी बेटी के साथ भी अब जीब होने लगा था, उसके चेरे पर जीब से निश सेस्ट हो चुकी थी, वो अपनी आँटी बेट पर हमला करती है, और साथ ही अपनी बेहन को मारने के भी कोशिश कर रही थी, मगर उसके छोटी बेहन अपनी डॉल को उसके सर पर मारती है, और अपने आपको पचा लेती है, अब बेट को भी डेनी सब बताता है, कि ये सब उसकी वज़ा से हुआ है, अब बेट सब जानने के बाद देनी की कमरे में चाती है, ताकि वो आखरी टेप रिकॉर्डर को सुन सके, बेट हेड़फोन लगा कर टेप रिकॉर्डर को सुनने लगती है, कि जो भी गलत हो, उसी के साथ हो, गोई और उसे ना सुन सके, बेट जब तीसरी और आखरी रिकॉर्डिंग को सुनती है, तो यहाँ पर अब बेट को सारी सचाई का पता चलता है, असल में ये किताब एक प्रिस्ट फादर को मिली थी, और वो इस किताब को पूरा पढ़ना चाते थी, लेकिन पिर चर्च वालों ने फादर को चर्च से निका ये एक डिमॉनिक किताब थी, ये इंसानी जिल से बनी थी, और इस पर इंसानी खून से निका हुआ था, इस किताब में हैंदोसक के खतरनाग डीमन्स को बुलाने के तरीके थी, और इनी सब बातों को वो फादर समझना चाहते थी, अब यही बाते बैट बैटी आवास निकालती है, मैं जो भी हूँ, तुम मुझे असानी से हरा नहीं सकती, अब बैट और एली की छोटी बेटी ही बचे थी, अब यहाँ पर बैट को मारने वाली थी, तब ही एली की छोटी बेटी बैट को केंची दे दी है, जो बैट एली के मुँ में डाल देती है, ज उसकी छोटी बेटी सुटकर ये कहती है, यू आर नॉट माइ मॉम, तुम मेरी मॉम नहीं हो, अब वहाँ पर एक ही करकर, जो नूग एली ने मारे थी, वो सिंदा होने लगते हैं, और ये कहते हैं कि शाम तक कोई भी नहीं बचेगा, यहां से बैट और एली की छोटी बेटी के पास, भागने के इलावा कोई और रास्ता नहीं था, पर जो लिफ्ट थी, वो बंग थी, और तरवासा भी बंग था, उस लिफ्ट के अंदर चाबिया पसी होई थी, क्योंकि जब एली पोजेस्ट हुई थी, तो उसके हाद में यह चाबिया थी, एली की बेटी अब चाबिया की से उस लिफ्ट को चाबिया निकाल लेती है, और लिफ्ट भी चिलने लगी थी, मगर हम देख पाते हैं कि एली की बड़ी बेटी और डैनी, जो के मरने के बाद डीमन्स के कंच्रोल में थी, उसके अंदर उनका खून भी बड़ने लगता है, जैसे लिफ्ट नीचे आ रही थी, खून भी बरता जा रहा था, उदर उसकी ताब का सफ़ा भी पलट जाता है, जिसमें अजीब सा बना हुआ क्रियेचर था, और देखती ही देखती एली भी अब उस क्रियेचर में बतल गई थी, उदर जैसे लिफ्ट नीचे आती है, तो फून भी बाहरा आता है, फून में बरी बेथ और एली की छोटी बेटी जनती से गारी में बैट जाती है, पर उनकी सामने तुवारा एली आ गई थी, मगर इसके लावा बैट के पास कोई और रास्ता भी नहीं था, जिसके बाद बैट एली की छोटी बेटी को नेकर यहां से चली गई थी, मगर वो डीमन खाली ताकर अभी ख़दम नहीं हुई थी, अब हम अगले दिन का सीट देखते हैं, कि एक लड़की जैसिका उसी लिफ्ट से नीचे आ दी है, जो एली की नीचे वाले बिल्टिंग मेरा आ करती थी, और जैसिका वही लड़की थी, जो हमने कहाने के शुरू में भी देखी थी, अब जब यह लिफ्ट से नीचे आ दी है, तो बहुत सरा खून देखती है, और पुलिस को कॉल करने वाली थी, तभी वो ही डीमन जो एली के अंदर था, वो आगर जैसिका को भी पुजेस्ट कंट्रोल कर लेता है, अब आपको यहाँ पर समझ आ गई होगी, कि जैसिका ने अपने दोस्तों को क्यों मारा, और अभी भी वो डीमन जैसिका की अंदर ही है, आगी वो डीमन क्या तबहाई पहलाने वाला था, कोई नहीं जानता, और इसी के साथ इवल टैट राइस की यह कहानी यहीं पर खत्म जाती है,